सद्गुरु श्री ब्रह्मा चैतन्य महराज गोंदव लेकर इनका प्रवचन 14 नवंबर ग्रहस्थी भगवान की मान कर करें ये जो सारा संसार दिखाई देता है इसका कोई नियंतरन करने वाला है क्या तुम्हें ऐसा लगता है? किसी नास्तिक से पूछने पर कि ये संसार किसने बनाया तो वो क्या कहेगा? यही कि पांच भौतिक तत्वों से ही इस संसार के उत्पत्ति हुई है किन्तु फिर ये तत्व भी आखिर किसने बनाए? इस पर वो कहेगा कि वो कुछ समझ में नहीं आता लेकिन जो समझ में नहीं आता उसका भी आखिर कोई न कोई करता तो होना ही चाहिए इसलिए भगवान नहीं है ऐसा कोई कह नहीं सकता जहां आज बस्ती नहीं है वहां भी हम मंदिर बने हुए देखते हैं और उन मंदिरों को किस ने बनाया, इस बात की खूज करने जाएं, तो हमें चाहे उनके बनाने वाले का पता ना चले, किन्तु जब वे मंदिर वहां मौजूद है, तो उनको बनाने वाला कोई न कोई तो जरूर होगा ही, मतलब कि इस संसार का कोई न कोई करता जरूर होगा ह बस इतनी सी बात है कि वो कौन है ये हमारी समझ में नहीं आता हम ग्रहस्थी में जैसा बरतते हैं, उस ढंग से बच्चे खेल में ग्रहस्थी का खेल रचते हैं, खेल में विवाह करते हैं, वहां सब समारोह मनाते हैं, गुडिया पर सभी संसकार कराते हैं, उनके खेल में प्रसूता वस्था भी होती है, बच्चे भी होते हैं, सब कुछ ह किन्तु उसी समय उन्हें यदि कोई घर से पुकारता है तो वे खेल छोड़कर फौरन भाग जाते हैं। फिर उस समय उन्हें वो अभी पैदा हुआ बच्चा रोएगा वगेरे की चिंता नहीं होती। बस इसी प्रकार हम ग्रहस्थी में बरते हैं। जब सभी कुछ भगवान का ही किया है तो उसका पालन भी वही करता है और संहार भी करने वाला वही है। तो फिर हमें भी उसके द्वारा दी हुई ग्रहस्थी में कुछ भला बुरा हो गया तो सुख दुख मानने का क्या आधिकार है। मानलो हमने एक घर किराय से लिया है। उसका कई बरस हम किराया दे रहे हैं। फिर आगे चलकर हम यदि कहने लगे कि इस घर के मालिक हम ही हैं। तो क्या उस घर का मालिक हमारी सुनेगा। वो किसी न किसी तरीके से हमें घर से निकाल ही देगा या नहीं। वैसा ही हमारी ग्रहस्थी में हो गया है। जो ग्रहस्थी हमें बगवान ने किराय से दी थी वो हम अपनी मानकर पकड़ कर बैठे हैं। किन्तु जब वो चाहे तब हमें घर से अर्थाथ ग्रहस्थी से हटा सकता है। फिर हम उसे अपनी क्यों समझ रहे हैं। अर्थाथ ग्रहस्थी उसकी है ऐसा समझ कर व्यवहार करे। और जब वो ये लेने आएगा तब उसे लोटाने की तयारी रखें। एसा करने पर ग्र भजन में जाते हैं, तब ग्रहस्थी कैसी सफल होगी, इसकी चिंता ना करें। भजन में लीन होने पर यदी संत तुकाराम जैसी परिस्थिती हुई, तो उसमें बुरा क्या है? मानो की वैसा नहीं हुआ, तो ग्रहस्थी तो चल ही रही है। ग्रहस्थी में रोते रहने की अपेक्षा राम नाम लेकर आनंद में रहें। कुछ दिन तो राम पर पूरा भरोसा डाल कर रहने का अनुभव लो। मन निश्चय ही चिंता मुक्त होगा। पूर्ण निश्ठा पैदा होगी। ये पूर्ण विश्व और ग्रहस्थी इश्वर की है। ग्रहस्थी जिसकी है उसे दे दें और हम मुक्त हो जाएं। जान की जीवन स्मर्ण जै जै राम।